नमस्कार, लखनऊ वेदर रिपोर्ट में आप सभी लखनऊ उत्तर प्रदेश के दर्शकों का स्वागत है। यदि आप सिर्फ मौसम की जानकारी में रुचि रखते हैं तो हमारे लखनऊ वेदर रिपोर्ट चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगले मौसम की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि अगले वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिल सके। और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपने जिले का नाम जरूर लिखें ताकि हम आपके जिले से जुड़ी मौसम की जानकारी दे सकें। तो आइए जानते हैं लखनऊ सहित उत्तर प्रदेश के मौसम का हाल।
तो आइए देखते हैं सात और 8 अप्रैल को भारतीय मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश में कैसा रहेगा मौसम का हाल और क्या है मौसम पूर्वानुमान। लखनऊ सहित पूरे उत्तर प्रदेश में बढ़ रही है गर्मी। आज तापमान 42 डिग्री के पार जाने का आसार, अलर्ट जारी। मौसम विभाग ने तापमान 42 डिग्री के पार जाने के आसार जताए हैं। दिल्ली सहित उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में लू की स्थिति गंभीर रहने वाली है, तो वहीं बिहार के कुछ जिलों में बारिश के आसार भी बन रहे हैं। लखनऊ में तेजी से गर्मी बढ़ती जा रही है, इससे आम लोगों को परेशानियां भी बढ़ रही है। मौसम विभाग ने आज यानी बुधवार को लखनऊ में तापमान 42 डिग्री के पार जाने के आसार जताए हैं। वहीं 9 अप्रैल तक लू की चेतावनी भी जारी की है। लखनऊ सहित उत्तर प्रदेश के लगभग सभी जिलों में स्थिति यह है कि दोपहर की कौन कहे, अब तो सुबह से ही लू का असर दिखाई दे रहा है। तापमान लगातार बढ़ने से दिन अत्यधिक गर्म हो रहा है। मंगलवार को पूरे प्रदेश में गर्म हवा चलती रही। दिन चढ़ने के साथ ही ग्रीष्म लहर संग गर्मी का असर बढ़ता चला गया, जिससे लोगों की मुश्किलों का सामना करना पड़ा। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में 9 अप्रैल तक लू चलेंगे। लखनऊ मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश भर में पछुआ हवाओं का चलन जारी रहेगा। प्रयागराज, अलीगढ़, झांसी, हाथरस, आगरा और मथुरा में 9 अप्रैल तक भीषण गर्म हवा चलने की चेतावनी जारी की गई है। मंगलवार को राजधानी लखनऊ का अधिकतम तापमान 40.2 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 21.2 डिग्री सेल्सियस पर दर्ज किया गया। प्रदेश में सबसे अधिक तापमान प्रयागराज में 42.5 डिग्री सेल्सियस, वाराणसी में 42.1 डिग्री सेल्सियस और कानपुर में 42 डिग्री सेल्सियस रहा। वहीं आगरा, प्रयागराज, मुरादाबाद और मेरठ मंडल में अधिकतम तापमान सामान्य से 5 डिग्री सेल्सियस से अधिक रहा। मुजफ्फरनगर में 15.8 और मेरठ में न्यूनतम तापमान 16.3 डिग्री सेल्सियस पर दर्ज किया गया। अगले दो दिनों तक लखनऊ शहर का अधिकतम तापमान 42 डिग्री और न्यूनतम तापमान 21 डिग्री सेल्सियस तक रहने की संभावना है। प्रदेश में दिन के समय शुष्कता और तेज हवा के साथ आने वाले पाँच दिनों तक अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना रहेगा।
दिल्ली, राजस्थान समेत उत्तर प्रदेश के कई स्थानों पर तापमान में लगातार इजाफा हो रहा है और इससे राहत मिलने की उम्मीद भी फिलहाल नजर नहीं आ रही। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार उत्तर भारत और राजस्थान के कुछ इलाकों में लू की स्थिति गंभीर रहने वाली है। मौसम विभाग के मुताबिक राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में आज यानी कि 6 अप्रैल को न्यूनतम तापमान 19 डिग्री सेल्सियस रहने वाला है, जबकि अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस तक रह सकता है। इसके अलावा उत्तराखंड की अगर बात करें तो यहाँ भी तापमान बढ़ रहा है। देहरादून का न्यूनतम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस रहने वाला है, जबकि अधिकतम तापमान 37 डिग्री सेल्सियस रहेगा। आसमान में तेज धूप रहेगी। भारतीय मौसम विभाग ने जानकारी देते हुए कहा कि उत्तर और मध्य भारत में कई हिस्सों में लू का प्रकोप अगले कुछ दिनों तक जारी रहेगा। उत्तर और मध्य भारत भीषण गर्मी की चपेट में है और कुछ स्थानों पर तापमान 45 डिग्री सेल्सियस के करीब रहेगा। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली की बात करें तो यहाँ भी लू के कारण लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में गर्मी के तेवर तल्ख हो गए हैं। अप्रैल की शुरुआत में ही तापमान रिकॉर्ड तोड़ने वाला है। मौसम विभाग ने 24 से 48 घंटे में पश्चिमी उत्तर प्रदेश में लू का अलर्ट जारी किया है। 7 और 8 अप्रैल को लू का असर सबसे ज़्यादा दिखाई देगा। अगले दो दिनों में तापमान 40 डिग्री के पार जाने के आसार हैं। जबकि बिहार के कुछ जिले लू की चपेट में हैं तो वहीं कुछ जिलों में बारिश के आसार भी बन रहे हैं। मौसम विभाग पटना के अनुसार आज राज्य के उत्तर पूर्वी भागों में आंशिक बादल हैं, साथ हल्की बारिश एवं बूंदाबांदी की संभावना है। गया, औरंगाबाद और सासाराम में अधिक तापमान होने के कारण लू चलने की भी संभावना है।
तो ये था लखनऊ व उत्तर प्रदेश के मौसम का हाल व जानकारी। वीडियो को लाइक व शेयर करना न भूलें ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।